Hello everyone, welcome to UPSC IQTab। आज के इस वीडियो में 13 जुलाई का the Hindu newspaper discussion हम करने वाले हैं। सो आज का जो पहला न्यूज़ है that is about a river called as Trishuli river. Trishuli river जो है वो नेपाल में फ्लो करता है at a place called as Langtang region. So just remember कि लांगतांग रीजन जो है वो नेपाल के अंदर प्रेजेंट है और वहाँ से त्रिशूली रिवर फ्लो करती है। ना ये रिवर जो है वो नारायणा रिवर को ज्वाइन करता है और ये नारायणा रिवर जो है आगे जाकर गंगा को ज्वाइन करता है। सो इनडायरेक्टली त्रिशूली रिवर जो है वो गंगा रिवर की एक सब ट्रिब्यूटरी है। देखिए, गंगा की डायरेक्ट ट्रिब्यूटरी है नारायणी रिवर और नारायणी की ट्रिब्यूटरी है त्रिशूली रिवर। सो त्रिशूली रिवर जो है वो गंगा की सब ट्रिब्यूटरी हुई, ठीक है, इतना ध्यान रखिएगा। इसके अलावा त्रिशूली रिवर के ऊपर कुछ हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स है जिसको इंडिया फाइनेंस कर रहा है। पहले का नाम है त्रिशूली हाइड्रो पावर स्टेशन और दूसरे का नाम है Devi Ghat hydro power station. So ये दो चीज़ें हमें पता होनी चाहिए कि दोनों ही पावर स्टेशन नेपाल के अंदर प्रेजेंट है। Alright, moving ahead second news की तरफ चलते हैं। Now Kaziranga national park जो कि असम के अंदर प्रेजेंट है, आप जानते हैं यहाँ पर क्या होता है, हर साल एनुअली एक फ्लड आता है। मतलब जब भी मानसूनल रेन्स यहाँ पर बहुत ज़्यादा भर जाते हैं तो काजीरंगा में देखा जाता है कि फ्लड आता है और इस फ्लड के कारण क्या होता है, बहुत सारे एनिमल्स मारे जाते हैं almost every single year. Now देखो, माना जाता है कि जो एनुअल फ्लड्स हैं जो कि काजीरंगा नेशनल पार्क के अंदर आते हैं, ये एक टाइप का नेचर का तरीका है टू चेक कि कौन कौन से एनिमल्स अभी भी फिट इनफ है टू सर्वाइव। और इस पर्टिकुलर फ्लड के बाद सिर्फ वही जानवर बचते हैं जो कि फिटेस्ट ऑफ the lot होते हैं। ध्यान रखिएगा, काजीरंगा नेशनल पार्क से एक नेशनल हाईवे 715 पास होती है जो कि काजीरंगा के साउथ वाले पार्ट से पास होती है, मतलब नीचे वाले पार्ट से पास होती है। और अक्सर देखा जाता है कि जब भी फ्लड्स आते हैं तो एनिमल्स जो है वो खुद को फ्लड से बचाने के लिए वहाँ पर कार्बी आंगलोंग का जो हिल्स है असम में, उस हिल्स की तरफ मूव ऑन करने लग जाते हैं। Because देखिए, अगर ये प्लेन्स है और ये हिल एरियाज है तो ऑब्वियसली फ्लड जो है वो प्लेन एरियाज को अफेक्ट करेगा, हिल्स को अफेक्ट नहीं करेगा। तो एनिमल्स क्या करते हैं, ऊपर की तरफ मूव करते हैं। बट यहीं पर एक रोड है, यही रोड है नेशनल हाईवे 715, और इस रोड से बहुत सारे व्हीकल्स पास होते हैं। तो जब ये एनिमल्स जो है वो बेसिकली माइग्रेट कर रहे होते हैं हिल्स की तरफ, उस टाइम बहुत बार ऐसा होता है कि व्हीकल से टकराकर उनकी मौत हो जाती है। तो यहाँ पर काजीरंगा नेशनल पार्क में जो majority of the animal deaths होते हैं वो फ्लड के सीजन में होता है और स्पेशली व्हीकल से हिट करने के बाद होता है। यहाँ पर इस चीज़ को रोकने के लिए कुछ वुमेन फॉरेस्ट गार्ड्स को लगाया गया है। ध्यान रखिएगा, यहाँ पर वुमेन्स की एक स्पेशलाइज्ड टीम लगाई गई है जो कि फॉरेस्ट गार्ड्स हैं और इनको प्राइम मिनिस्टर ने एक नेम दिया है one Durga. Just remember, one Durga नाम जो है वो असम के काजीरंगा नेशनल पार्क में वुमेन फॉरेस्ट गार्ड्स को दिया गया है। साथ ही साथ ये भी बोला गया है कि जितने भी व्हीकल्स इस एरिया से पास करेंगे उनके ऊपर 40 किलोमीटर पर आवर की एक स्पीड लिमिट लगाई गई है, सो that उनका ओवर स्पीडिंग ना हो और ओवर स्पीडिंग के कारण एनिमल्स टकराकर मारे ना जाए। ये भी देखा गया था कि 2018 में काजीरंगा में फ्लड बहुत ही कम आया था, ज़्यादा पानी नहीं आया था, जिसके कारण एक भी एनिमल की डेथ नहीं हुई थी। बट 2019 से लेकर 23 में पिछले 4 सालों में 68 एनिमल्स की डेथ हो चुकी है, सेम रीजन व्हीकल से टकराने के कारण फ्लड के एरियाज में।
और जहां पर 2022 में अकेले ही 22 डेथ्स हुई थी। तो ये क्या शो करता है? ये शो करता है कि काजीरंगा का जो फ्लड है वो डायरेक्टली एनिमल्स की सर्वाइवलिटी को चेक करता है। ठीक है, तो ये चीज़ हमें मालूम होना चाहिए। एनवायरनमेंट में डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ पर इसके थ्रू प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है। मूविंग अहेड, जो न्यूज़ नंबर 3 है that is about Jammu Kashmir के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है उनकी कुछ पावर्स को इंक्रीज कर दिया गया है। पहली चीज़ तो लेफ्टिनेंट गवर्नर को ये पावर दी गई है कि जम्मू कश्मीर में कोई भी ऐसा मैटर जो कि पुलिस से रिलेटेड हो, पब्लिक ऑर्डर से रिलेटेड हो या फिर ऑल इंडिया सर्विस से रिलेटेड हो, जो कि IAS, IPS और इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज होते हैं, ये तीनों ही ऑल इंडिया सर्विस होते हैं, ध्यान रखिएगा। तो पुलिस से रिलेटेड कोई मैटर, पब्लिक ऑर्डर से रिलेटेड, ऑल इंडिया सर्विस से रिलेटेड कोई मैटर या फिर ऑल इंडिया सर्विस के ट्रांसफर या पोस्टिंग से कोई भी रिलेटेड मैटर है, ये सारी की सारी मैटर्स के ऊपर जो फाइनल अथॉरिटी होगा that will be lieutenant governor. But ध्यान रखिएगा ये सिर्फ और सिर्फ जम्मू कश्मीर की बात है, पूरे इंडिया की बात नहीं है। पूरे इंडिया में इतनी पावर्स नहीं दी गई है, सिर्फ और सिर्फ स्टेट स्पेसिफिक दिया गया है। Now recently lieutenant governor को दिया गया है, बट उससे पहले ये सारी की सारी पावर्स फाइनेंस डिपार्टमेंट के पास हुआ करती थी। जो यूनियन का फाइनेंस डिपार्टमेंट है, फाइनेंस मिनिस्टर्स हैं, वो लोग ये सारे का सारे डिसीजंस लिया करते थे जम्मू कश्मीर में पुलिस का, पब्लिक ऑर्डर का और ऑल इंडिया सर्विस के ट्रांसफर एंड पोस्टिंग से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन पहले फाइनेंस डिपार्टमेंट लिया करता था, अब इसको चेंज करके लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास दे दिया गया है। सेकेंड, ये बोला गया है कि कभी भी जम्मू कश्मीर में अगर किसी भी एडवोकेट जनरल को अपॉइंट करना हो, लॉ ऑफिसर को अपॉइंट करना हो या फिर किसी भी पर्टिकुलर टाइप के सैंक्शंस को फाइल करना हो, अपील्स को फाइल करना हो, तो पहले आपको लेफ्टिनेंट गवर्नर से परमिशन लेनी पड़ेगी, उसके बाद ही जाकर आप जम्मू कश्मीर में ये सारे के सारे अपॉइंटमेंट्स कर सकते हैं। ठीक है। थर्ड, जम्मू कश्मीर के अंदर जो प्रिजन्स हैं यानी कि जो जेल्स हैं उनसे रिलेटेड कुछ भी इंफॉर्मेशन हो, डायरेक्टरेट ऑफ प्रोसिक्यूशन जो है, जो वहाँ का एक डिपार्टमेंट होता है, उससे रिलेटेड कोई भी अगर चेंजेस वगैरह करने हो या फिर फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी से रिलेटेड कोई भी चेंजेस करने हो, तो वंस अगेन सबसे पहले आपको लेफ्टिनेंट गवर्नर से परमिशन लेनी पड़ेगी और फाइनली आपका काम हो जाने के बाद भी लेफ्टिनेंट गवर्नर से आपको साइन करवाना पड़ेगा, उसके बाद ही वो पर्टिकुलर चीज़ यहाँ पर इन इफेक्ट आएगी। सो I hope आप समझ पा रहे हैं लेफ्टिनेंट गवर्नर की पावर को यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज कर दिया गया है। साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ने यह भी बोला था कि जल्दी से जल्दी सेंटर को यहाँ पर स्ट्राइव करना होगा जम्मू कश्मीर के अंदर वापस स्टेटहुड को लाने के लिए। आप जानते हैं जम्मू कश्मीर को ब्रेक कर दिया गया था यूनियन टेरिटरीज में। So one was Jammu Kashmir, second was Ladakh, दो यूनियन टेरिटरीज में ब्रेक कर दिया गया था। बट सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि ये एक्सेप्टेबल नहीं है, आपको फिर से इनको स्टेटहुड वापस देनी होगी। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये बोला था कि 30 सितंबर 2024 से पहले जो हम इलेक्शन करवाएंगे उस इलेक्शन के बाद हम स्टेटहुड वापस कर देंगे जम्मू कश्मीर को, मतलब फिर से उसको एक राज्य बना देंगे यूनियन टेरिटरी से हटा करके। नाउ इस इलेक्शन के लिए सुप्रीम कोर्ट ने जो डेट दी है वो है 30 सितंबर 2024 से पहले आपको इलेक्शन करवा के उसके रिजल्ट्स देने हैं। तो आप जानते हैं ऑलरेडी जुलाई 13 हो चुकी है, so we have only 2 months now. अब देखते हैं कि सेंट्रल गवर्नमेंट 2 महीनों के अंदर किस तरीके से यहाँ पर इलेक्शंस को फेयर एंड फ्री मैनर में कंडक्ट करवाती है। So that will be obviously a challenge because Jammu Kashmir में ये काफी चैलेंज होने वाला है, but still it has to be done, right.
Moving ahead, fourth news देखते हैं। फोर्थ न्यूज़ यहाँ पर एक पॉलिटिकल न्यूज़ है ऑब्वियसली, जो एक संविधान हत्या दिवस, इस पर्टिकुलर डे को डिक्लेयर किया गया है 25 जून को। यही डे क्यों? Because इसी दिन 25 जून 1975 को जो उस समय की प्राइम मिनिस्टर मिसेस इंदिरा गांधी थी, उन्होंने इंडिया के अंदर इंटरनल इमरजेंसी को इम्पोज किया था, जिसके कारण ऑब्वियसली बहुत सारे लोगों के सिविल लिबर्टीज़, जो बहुत सारे पॉलिटिकल ओपोनेंट्स थे उनकी लिबर्टीज़, इन सबको पूरी तरीके से सस्पेंड कर दिया गया था। और ये इमरजेंसी कब तक रहती है? 21 मार्च 1977 तक, मतलब ऑलमोस्ट 2 साल तक ये इमरजेंसी रही थी। सो ये अच्छा होगा अगर आप इन दोनों डेट्स को याद रख पाए तो, because this is the starting date of emergency, this is the last date of emergency. So अच्छे चांसेस है कि यूपीएससी इस चीज़ के ऊपर भी डायरेक्ट फैक्चुअल क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है ना। बस इतना ध्यान रखिएगा, अगर आप किसी भी स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं तो you should also remember कि ये जो अनाउंसमेंट है it was done by union home minister Amit Shah. तो प्राइम मिनिस्टर मोदी ने इसको अनाउंस नहीं किया था, रादर इसको अमित शाह जी ने अनाउंस किया है। बस इतना ध्यान रखिएगा, this can be directly asked in the state PCS examination. So उम्मीद करता हूँ ये पर्टिकुलर न्यूज़ आपको प्रॉपरली समझ आ गई। मूविंग अहेड, नेक्स्ट न्यूज़ यहाँ पर एक स्क्वालस हीमा, ये एक हमारी स्पीसीज है, इसके बारे में है। सो स्क्वालस हीमा एग्जैक्टली क्या है? ये एक डॉगफिश शार्क है। तो बस ध्यान रखिएगा, एक टाइप की शार्क है और शार्क में भी अलग अलग टाइप की प्रजातियां होती हैं, तो उसी में से एक डॉगफिश शार्क होती है, उसी पर्टिकुलर स्पीसीज से रिलेट करता है स्क्वालस हीमा। Now recently इसको केरला के एक शक्ति कुलंगरा फिशिंग हार्बर के अंदर पाया गया है। सो ये पहली बार केरला में ये पर्टिकुलर शार्क पाई गई है। तो बस इस चीज़ के कारण ये न्यूज़ में आती है। बट यूपीएससी क्या पूछेगा? Simply it will ask Squalus hima क्या है? So it is a species of shark, बस इतना ध्यान रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन, आप जानते हैं अरविंद केजरीवाल जी को, जो कि दिल्ली के चीफ मिनिस्टर हैं, उनको रिसेंटली पिछले कुछ महीनों से अरेस्ट किया गया है। इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट के द्वारा उनको अरेस्ट किया गया है, and that too under PMLA, यानी कि prevention of money laundering act के अंदर उनको अरेस्ट किया गया है। तो यहाँ पर केजरीवाल जी ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक क्वेश्चन रेज किया है कि क्या जो इन्फोर्समेंट डायरेक्ट है वो डायरेक्टली PMLA के अंदर अरेस्ट कर सकती है। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि जब तक इन्फोर्समेंट डायरेक्टर के पास सब्जेक्टिव जजमेंट ना हो, मतलब उनके पास प्रॉपर प्रूफ ना हो, सब्सटेंशियल एविडेंसेस ना हो, तब तक ईडी के पास कोई राइट्स नहीं है किसी को भी अरेस्ट करने का। साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ने बहुत सारे डेटास वगैरह को भी कोट किया है, जहां उन्होंने बताया है कि पिछले कुछ सालों में जो ईडी के बहुत सारे अरेस्ट हुए हैं उनमें से बहुत ही कम अरेस्ट सही थे, बाकी सारे अरेस्ट गलत थे, राइट। तो इस चीज़ को भी यहाँ पर फोर्स किया गया है। तो ये पर्टिकुलर क्वेश्चन यहाँ पर पॉलिटिकली काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि क्या ईडी के पास पावर है कि PMLA में वो किसी को भी डायरेक्टली प्रिवेंटिव डिटेंशन के तहत उठा सकती है? The answer is no, it can not. Supreme court ने सिंपली बोला है आपको उसके लिए पहले एविडेंसेस लेकर आने पड़ेंगे और साथ ही साथ इस एविडेंस को आपको उस पर्सन को बताना होगा जिस पर्सन को आप अरेस्ट करने जा रहे हैं, तभी जाकर आप किसी को अरेस्ट कर सकते हैं। मूविंग अहेड, एक यहाँ पर एडिटोरियल आया है जहां पर बात की गई है कि ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स के थ्रू बहुत सारे एक्सीडेंट्स वगैरह होने स्टार्ट हो गए हैं। तो रिसेंटली उत्तर प्रदेश के उन्नाव जगह में, उन्नाव नाम का एक सिटी है उत्तर प्रदेश में, आप जानते हैं, वहां पर एक डबल डेकर बस जो थी वो टकरा गई है एक मिल्क की लॉरी से।
सो दूध की जो लॉरी होती है जो सुबह सुबह निकलती है, उस लॉरी से टकराई है एक बस, जिसके कारण दोनों को ही काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है और ये बस तो पूरी तरीके से डैमेज हो गई है, जिसमें 18 लोगों की डेथ हो गई है एंड बहुत सारा मतलब काफ़ी ज़्यादा जो कैजुअलिटी है वो इंक्रीज हो गया है। और because of this particular news एक जो ये इशू है ट्रांसपोर्ट व्हीकल से एक्सीडेंट वाला, ये चीज़ फिर से एक बार लगातार इंक्रीज होनी स्टार्ट हो गई है। तो यहाँ पर ये पर्टिकुलर जो एडिटोरियल आया हुआ है इसमें बहुत अच्छे तरीके से कुछ इशूज़ को और कुछ रिकमेंडेशन को समझाया है, उसको हम देख लेते हैं। सबसे पहले तो बताया है कि इशूज़ क्या क्या हैं। पहले चीज़ तो हमें कॉम्प्रिहेंसिव रोड सेफ्टी के ऊपर ध्यान रखने की ज़रूरत है। हम कॉम्प्रिहेंसिव रोड सेफ्टी के ऊपर ध्यान देते ही नहीं है। We try and reflect upon any one section of the road safety. हम किसी एक चीज़ के बारे में देखते हैं बट हर चीज़ के बारे में नहीं देखते, तो हम कॉम्प्रिहेंसिवली रोड सेफ्टी को कवर नहीं करते। हमें मल्टीपल फैक्टर्स को एक साथ कवर करने की ज़रूरत है, जैसे कि रोड डिज़ाइन प्रॉपर होने चाहिए, बसेस और जो गाड़ियां हैं व्हीकल्स हैं उसके स्पीड कंट्रोल, then उस टाइम विजिबिलिटी कितनी है, then access control कितना है ड्राइवर के पास, ये सारी चीज़ों का ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। सेकेंड, जो म्यूनिसिपल अथॉरिटीज़ हैं, अक्सर ये देखा गया है कि जो प्राइवेट ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर होते हैं उसको टाइम से चेक नहीं करते हैं, मतलब उनको प्रॉपरली स्क्रूटनाइज नहीं किया जाता कि क्या वो पर्टिकुलर बस, क्या वो पर्टिकुलर गाड़ियाँ वो सही हैं रोड पर आने के लिए, क्या वो इतने सारे पैसेंजर्स को कैरी कर सकती है एक साथ में। इन चीज़ को म्यूनिसिपल अथॉरिटीज़ चेक नहीं करते हैं टाइम होने से पहले, रादर वो चेक तब करते हैं जब एक्सीडेंट ऑलरेडी हो चुका होता है, बहुत सारे लोगों की मौत हो जाती है। तो ये पर्टिकुलर चीज़ जो हम पोस्ट में कर रहे हैं वो हमें एक्स एंटे करने की ज़रूरत है, मतलब प्रॉब्लम को पहले सॉल्व करने की ज़रूरत है। हमें पहले ऐसे व्हीकल्स को आइडेंटिफाई करना होगा जहां पर ज़्यादा लोग नहीं बैठ सकते उस पर्टिकुलर व्हीकल के अंदर, या फिर वो पर्टिकुलर व्हीकल जो है वो सेफ्टी स्टैंडर्ड्स को पूरी तरीके से कंप्लाई नहीं करती है, जिसके कारण उसको रोड पर उतारना सही नहीं होगा, राइट। इन सब चीज़ों को यहाँ पर ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ NCRB ने एक डेटा दिया है कि 2022 में 1.71 लाख पीपल उनकी मौत हुई है इस पर्टिकुलर टाइप के रोड एक्सीडेंट्स में। साथ ही साथ 4.23 लाख इंजर हुए हैं और 4.46 लाख रोड एक्सीडेंट्स के अंदर मारे गए हैं। सो आप देख पा रहे हैं ये डेटा काफ़ी ज़्यादा हॉरिफाइंग है और काफ़ी ज़्यादा बड़ा डेटा है। इतने ज़्यादा लोग अगर मारे जा रहे हैं सिर्फ और सिर्फ रोड एक्सीडेंट्स में, और ये सब चीज़ें तो पूरी तरीके से अवॉइडेबल है, इनको तो हम रोक सकते हैं। हम खराब टाइप के व्हीकल्स को अगर रास्ते पर ना उतारें, रोड के डिज़ाइन को प्रॉपर रखें, तो ये सब चीज़ें रुक सकती हैं, ये डेथ यहाँ पर पूरी तरीके से कंट्रोल हो सकता है, राइट। इसी चीज़ के बारे में NCRB ने यहाँ पर हाईलाइट किया है। तो ये पर्टिकुलर डेटा जो है वो आप अपने मेंस के अपने नोट्स के अंदर ऐड कर सकते हैं, जहाँ पर भी आपको जो आप ट्रांसपोर्ट वाला सेक्शन करेंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर वाला सेक्शन करेंगे, वहाँ पर आप इसको नोट कर सकते हैं। और अगर जरूरत पड़े तो आप अपने मेंस के आंसर के अंदर इसको कोट भी कर सकते हैं, because obviously NCRB का डेटा है तो काफ़ी ज़्यादा ऑथेंटिक डेटा है ये। नेक्स्ट, 2023 में IIT Delhi ने एक रिपोर्ट निकाली थी जिसके तहत उन्होंने ये बोला कि हर 1 लाख पॉपुलेशन में, 2021 का डेटा है कि हर 1 लाख पॉपुलेशन में 11.3 लोग रोड एक्सीडेंट के कारण मारे जाते हैं। So this is again a बहुत बहुत बड़ा डेटा है ये। देखो रोड एक्सीडेंट का डेटा ध्यान रखिएगा, रोड एक्सीडेंट का डेथ जो है ना वो अवॉइडेबल डेथ होता है, मतलब उसको आप रोक सकते हैं अगर आप सही तरीके से इंफ्रास्ट्रक्चर को रखें, अपने व्हीकल्स को सही तरीके से रखें, रोड्स को सही तरीके से रखें, तो ये रोड एक्सीडेंट जीरो होने चाहिए। But 11.3 पर 1 lakh is a very very big number. इसको रिड्यूस करने के लिए सख्त जरूरत है अभी राइट now. ये कुछ इश्यूज थे जो आर्टिकल के अंदर डिस्कस किया गया है। नाउ बात करते हैं कुछ पॉलिसी रिकमेंडेशंस क्या क्या हो सकते हैं।
पहली चीज़ तो देखो, जो लोकल अथॉरिटीज़ हैं उनको जो एग्जिस्टिंग सेफ्टी स्टैंडर्ड्स हैं, जो ऑलरेडी सेफ्टी स्टैंडर्ड्स बने हुए हैं, उसको बेटर तरीके से इन्फोर्स करने की ज़रूरत है। हमें बेटर स्किल्ड पर्सन चाहिए जो कि सही तरीके से चीज़ों को इंश्योर करे। प्रॉपर इक्विपमेंट चाहिए ताकि हम सही तरीके से चीज़ों को इंश्योर कर पाए, राइट। इसके अलावा अगर कोई ऐसा ट्रांसपोर्ट ऑपरेटर है, मतलब ड्राइवर है या फिर बस का मालिक है जो कि सही तरीके से चीज़ों को फॉलो नहीं कर रहा है, तो उसके ऊपर हार्श पेनल्टीज लगाने की ज़रूरत है, सो that हम इन चीज़ों को रोक सकें, राइट। सेकेंड रिकमेंडेशन ये है कि जो ministry of road transport and highways है उनको डेटा कलेक्शन बेटर करनी चाहिए, बेटर तरीके से रिपोर्ट्स वगैरह पब्लिश करने चाहिए, व्हीकल रजिस्ट्रेशन वगैरह को यहाँ पर पब्लिक डोमेन के अंदर डालना चाहिए, सेफ्टी सर्टिफिकेट्स वगैरह को 100% मैंडेटरी करना चाहिए, एक्सीडेंट रिपोर्ट्स वगैरह को time to time public domain में डालना चाहिए। ये सब चीज़ें करेंगे तो ऑटोमेटिकली लोगों के बीच में अवेयरनेस आएगी, राइट। जो बसेस के मालिक है, जो बसेस के ड्राइवर्स हैं, वो और ज़्यादा अकाउंटेबल फील करेंगे इस चीज़ के लिए, तभी जाकर ये चीज़ें इंप्रूव हो पाएंगी। थर्ड, पब्लिक अवेयरनेस इंक्रीज करने की ज़रूरत है। किस चीज़ में? हमें हर व्हीकल का एक हेल्थ रिपोर्ट बनाना चाहिए और उस हेल्थ रिपोर्ट को उस व्हीकल के ऊपर आप शो करो, पब्लिश करो, दिखाओ कि इस हेल्थ व्हीकल की हेल्थ कितनी है, राइट। लेटेस्ट टेस्ट रिपोर्ट्स क्या है वो हर व्हीकल को दिखाना होगा। इससे क्या होगा, कॉम्प्लेसेंसी आएगी, मतलब कि जो बस के ड्राइवर्स हैं, बस के मालिक हैं, वो सही तरीके से काम करेंगे। जो गलत प्रैक्टिसेस वगैरह हो रही है ऑपरेटर्स के द्वारा वो ऑटोमेटिकली रिड्यूस होनी स्टार्ट हो जाएंगे, because obviously उनको एक टाइमली रिपोर्ट देना पड़ रहा है, राइट। तो ये सब चीज़ें काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको चीज़ें प्रॉपरली समझ आ गई हैं। मूविंग अहेड, एक और editorial है जो कि पीडीएस के बारे में बात करता है। सो पीडीएस क्या है? पीडीएस का मतलब है पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। ये बेसिकली एक टाइप का सोशल सिक्योरिटी प्रोग्राम है भारत के अंदर, जिसमें हमारा मेन एम है फूड सिक्योरिटी को मेंटेन करना, पॉवर्टी को रिड्यूस करना, हंगर को रिड्यूस करना, माल न्यूट्रिशन को रिड्यूस करना, राइट। सो जितने भी रूरल पॉपुलेशन इंडिया के अंदर है उसमें 75% लोग जो है वो कवर्ड है पीडीएस के अंदर। मतलब हमारे गांव के इलाके में रहने वाले 75% लोगों को यहाँ पर पीडीएस के तहत मुफ्त अनाज या फिर कम दाम पे अनाज मिलता है। साथ ही साथ जितने लोग हमारे अर्बन पॉपुलेशन के अंदर रहते हैं उनमें से भी 50% से ज़्यादा लोग जो हैं वो पीडीएस के अंदर एनरोल्ड हैं। इसका मतलब क्या है, हमारी काफ़ी अच्छी मेजॉरिटी पॉपुलेशन है जो कि इस चीज़ के अंदर यहाँ पर इन्वॉल्व है। नाउ ये पर्टिकुलर चीज़ जो है एनएफएसए यानी कि नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट जो कि 2013 के अंदर आया था, उस पर्टिकुलर एक्ट के तहत पीडीएस को लेकर आया गया था। और इसी एक्ट के अंदर ये बोला गया था कि लोगों को मतलब फ्री ऑफ कॉस्ट जो ग्रेन्स वगैरह हैं वो सब प्रोवाइड करने की ज़रूरत है। नाउ फ़ायदा क्या है इसका? देखो, मान लेते हैं एक फैमिली है, अगर उस फैमिली को पीडीएस के तहत कुछ चीज़ें मिल जाती हैं, जैसे कि मान लो उनको चावल, गेहूं, आटा ये सब मिल जाता है, तो उनके पास कुछ पैसे बचते हैं, उन्हीं पैसों को वो बेटर तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। वो अच्छी वेजिटेबल्स लेकर आ सकते हैं, दूध पी सकते हैं, दाल खा सकते हैं, एग्स, फिश, मीट, बाकी जो न्यूट्रिएंट चीज़ें हैं, जो प्रोटीन वाली चीज़ें हैं, ये सब खा सकते हैं। पहले क्या होता था, पहले उनके पास जितने पैसे होते थे वो बेसिक आइटम्स जैसे कि चावल दाल खरीदने में ही खत्म हो जाते थे, उसके कारण वो कोई न्यूट्रिशियस चीज़ नहीं खा पाते थे। लेकिन जब गवर्नमेंट ने बोला कि हम आपको फ्री ऑफ कॉस्ट बेसिक चीज़ें प्रोवाइड कर देंगे, तो उन्हीं पैसों से वो बेटर चीज़ें खरीद सकते हैं, अपने फैमिली के जो न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट्स है वो सब कंप्लीट कर सकते हैं, राइट। अब देखो, पीडीएस के साथ साथ में ही एक और यहाँ पर सर्वे होता है जिसका नाम है house hold consumption expenditure survey. देखो ध्यान रखना, हाउस होल्ड के कंजम्पशन का यहाँ पर एक्सपेंडिचर सर्वे है ये।
तो बेसिकली अगर आप सिंपल वर्ड्स में समझें तो हाउस होल्ड जो है, मतलब लोग जो है वो कंजम्पशन करने के लिए कितना पैसा खर्च कर रहे हैं, एक्सपेंडिचर कितना कर रहे हैं, इस चीज़ का सर्वे है। सर्वे कौन करता है? तो NSSO नाम की एक बॉडी है, नेशनल सैंपल सर्वे ऑफिस। ये पर्टिकुलर बॉडी इस पर्टिकुलर सर्वे को करती है। इसमें वो ये देखना चाहती है कि जब कुछ फूड ग्रेन्स ऑलरेडी गवर्नमेंट दे रहा है तो उस गवर्नमेंट के बाद, उस गवर्नमेंट को फूड ग्रेन्स देने के बाद अब हाउस होल्ड्स कितना पैसा कहाँ पे खर्च कर रहे हैं। तो इस चीज़ को मतलब चेक करने के लिए ये पर्टिकुलर सर्वे यहाँ पर किया जाता है। इसके बाद का जो एडिटोरियल था उसके अंदर कुछ डेटा वगैरह थे, वो हमारे काम का नहीं था, that is why I have skipped it totally. So I hope आप यहाँ तक समझ गए हैं ये सब चीज़ें कि house hold consumption expenditure survey क्या होता है, PDS क्या होता है, right. Moving ahead, international news है। चाइना के अंदर एक उइघुर मुस्लिम्स नाम की एक बॉडी रहती है, मतलब एक पर्टिकुलर टाइप की कम्युनिटी रहती है। कहाँ पे रहती है? चाइना के अंदर एक जिनजियांग प्रोविंस है जो कि नॉर्थ वेस्टर्न चाइना के अंदर प्रेजेंट है। जिनजियांग में उइघुर मुस्लिम्स रहते हैं। देखो ध्यान रखना, यहाँ पर सिर्फ उइघुर मुस्लिम्स नहीं रहते, रादर 50 से ज़्यादा एथनिक माइनॉरिटीज यहाँ पे रहती हैं, जिसमें से एक बहुत इंपॉर्टेंट है उइघुर मुस्लिम्स। तो चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी, आप जानते हैं कि चाइना जो है एक सिंगल पार्टी पॉलिटिकल सिस्टम है, राइट। वहाँ पर एक ही पार्टी है जिसका नाम है चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी। Now उनके ऊपर ये एक्यूजेशन है, मतलब उनके ऊपर ये बेसिकली ब्लेम किया गया है कि वो लोग उइघुर जो कम्युनिटीज़ हैं, मतलब जो उइघुर मुस्लिम्स हैं, उनको प्रोसिक्यूट कर रहे हैं, मतलब उनको काफ़ी परेशान कर रहे हैं और उनके कल्चर को पूरी तरीके से खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं। उनके रिलीजियस प्रैक्टिसेस के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस हैं, मतलब वो अपने रिलीजियस प्रैक्टिसेस नहीं कर सकते, अपने कल्चरल एक्सप्रेशंस को नहीं कर सकते, ये सब चीज़ें के रिस्ट्रिक्शंस उनके ऊपर है बेसिकली। अगर आप गवर्नमेंट पॉलिसीज़ की बात करते हैं तो चाइना की गवर्नमेंट पॉलिसी कुछ इस तरीके की है कि वो चाहती है कि जो उइघुर्स हैं वो अपना खुद का ट्रेडिशन, खुद का कल्चर, खुद का लैंग्वेज छोड़ करके हन चाइनीज़ कल्चर जो है उसको अडॉप्ट कर ले। मतलब बेसिकली वो चाहते हैं कि इन पर्टिकुलर लोगों को अपने खुद के जो कल्चर है उसके अंदर कंबाइन कर दे, रादर उनके खुद के ट्रेडिशन को बचाने के मतलब बजाय। तो बेसिकली उइघुर्स को चाहते हैं कि अपना ट्रेडिशन छोड़ दो, हमारा ट्रेडिशन आप ज्वाइन कर लो। बट ऑब्वियसली उइघुर्स अपना ट्रेडिशन छोड़ नहीं रहे हैं, जिसके कारण उनको काफ़ी प्रोसिक्यूशन का सामना करना पड़ रहा है। अगर हम जिनजियांग की बात करें तो चाइना में जिनजियांग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोविंस है, because यहीं से बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव निकलता है। आप जानते हैं चाइना का जो BRI initiative है, जो हमारे पुराने सिल्क रोड को फिर से एक बार रिवाइव करने की कोशिश कर रहा है, तो उसी BRI यानी कि बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को जिनजियांग से निकलता हुआ देखा जाता है। इसका मेन एम क्या है? एम है कि यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना है, ट्रेड रूट्स डेवलप करने हैं, ये सब चीज़ें। लेकिन because यहाँ पे उइघुर्स रहते हैं तो ऑब्वियसली उइघुर्स इस डेवलपमेंट के खिलाफ हैं, because obviously उनके घर टूट जाते हैं, उनका जो ट्रेडिशनल कल्चर है वो टूटता है, तो इसलिए वो उइघुर्स को काफ़ी ज़्यादा चाइनीज जो कम्युनिस्ट पार्टी है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान भी करती है। मूविंग अहेड, फॉक्स नट्स के बारे में काफ़ी अच्छा एक लॉन्ग एडिटोरियल आया हुआ है। सो फॉक्स नट्स क्या है? फॉक्स नट्स बेसिकली मखाना को इंग्लिश में फॉक्स नट्स बोलते हैं। मखाना आपने डेफिनेटली खाया होगा, राइट। Now recently इसके प्राइसेस काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो रहे हैं क्योंकि इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। और ये कहाँ पे प्रोड्यूस होता है? सो बिहार में जो मिथिला रीजन है वहीं पर फॉक्स नट्स यानी कि मखाना प्रोड्यूस होता है। देखो, ऑल्दो बिहार के मिथिला रीजन में प्रोड्यूस होता है और जो फार्मर्स है वो काफ़ी ज़्यादा मेहनत करते हैं इसको उगाने के लिए, बट इसके बावजूद जो फार्मर्स हैं उनको अच्छे से बेनिफिट्स नहीं मिलते हैं इसके।
बेटर फाइनेंशियल बेनिफिट्स नहीं मिलते। बहुत मेहनत करते हैं लोग, इसके बावजूद फ़ायदा इनको नहीं होता। फ़ायदा किसको होता है? फ़ायदा होता है जो उनके ऊपर ज़मींदार होते हैं, मिडल मैन्स होते हैं, जो प्रोसेसर्स होते हैं, उन सबको फ़ायदा हो जाता है, लेकिन फार्मर्स को फ़ायदा नहीं होता। नाउ अगर आप मखाना कल्टीवेशन की बात करें तो बिहार के अंदर जो मिथिला रीजन है वहाँ पर एक मल्ला कम्युनिटी है। सो मल्ला कम्युनिटी जो फिशर फोल्क, मतलब जो मछली वाले होते हैं, जो मछली प्रोडक्शन करते हैं, उनको मल्लाह बोलते हैं बिहार में। सो वही कम्युनिटी जो यहाँ पर है वो मखाना को प्रोड्यूस भी करती है। नाउ अगर आप में से कोई भी यहाँ पर बिहार पीसीएस का एग्जाम दे रहा है तो आप एक बहुत अच्छा केस स्टडी यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। श्रवण कुमार रॉय, जो कि बिहार के दरभंगा डिस्ट्रिक्ट के एक पर्सन है, उन्होंने क्या किया है, कुछ मॉडर्न टेक्निक्स यूज किए हैं मखाना प्रोडक्शन को इंक्रीज करने के लिए। साथ ही साथ उन्होंने बिहार के अंदर एक कोऑपरेटिव फार्मिंग स्टार्ट कर दी है सो that वो मखाना के प्रोडक्शन को और सेल को और ज़्यादा इंक्रीज कर सके। साथ ही साथ उन्होंने कुछ इनोवेशंस किए हैं जिसके तहत मखाना की बेटर ब्रांडिंग हो पाई है, बेटर मार्केटिंग हो पाएगी और वहाँ का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है जो मखाना डेवलपमेंट के लिए, प्रोसेसिंग के लिए, वो और ज़्यादा बेटर हो पाया है। तो इस चीज़ को आप यहाँ पर बिहार पीसीएस के अंदर भी और यूपी एससी के अंदर भी आप यहाँ पर कहीं पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं इस पर्टिकुलर डायरेक्ट एग्जाम्पल को, ठीक है। इसके अलावा जब साइंटिफिक स्टडीज़ वगैरह हुए मखाना के ऊपर तो ये पाया गया मखाना के अंदर काफ़ी ज़्यादा हाई टाइप का प्रोटीन कंटेंट होता है, काफ़ी सारे हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं, जिसके कारण मखाना को एक बहुत ही वैल्यूएबल क्रॉप माना जाता है। आपको बस ये ध्यान रखना है, मखाना को फॉक्स नट्स बोलते हैं इंग्लिश के अंदर, और यूपीएससी अगर पूछेगा तो फॉक्स नट्स ही पूछेगा, राइट। तो आपको पता होना चाहिए makhana is equal to fox nuts. Moving ahead, next topic यहाँ पर कोईटूर बाटा के बारे में है। कोईटूर बाटा क्या है? एक टाइप का मूवमेंट है बेसिकली जो कि 2001 में स्टार्ट हुआ था। कहाँ पे? आंध्र प्रदेश के गोदावरी वैली के अंदर। नाउ देखो, ये बेसिकली 55 स्कूल ड्रॉप आउट्स, मतलब ऐसे लोग जो अपने स्कूल को स्कूलिंग कंप्लीट नहीं कर पाए थे, 3 डिफरेंट ट्राइबल लोग, मतलब 3 डिफरेंट ट्राइब के 55 लोगों ने जो स्कूलिंग कंप्लीट नहीं करके आए थे वो 2001 में मिलते हैं साथ में और एक एकेडमिक मूवमेंट स्टार्ट करते हैं जिसका नाम रखते हैं कोईटूर बाटा। सो कोईटूर बाटा का मेन एम क्या है? मेन एम इसका ये है कि वो बेसिकली एजुकेशन प्रोवाइड करना चाहता है और आंध्रा के जो ट्राइबल लैंग्वेजेस है उनको प्रिजर्व करना चाहता है। जबकि मेन कब? जब नक्सलाइट मूवमेंट वहां पर बहुत स्ट्रांग है। 2001 के आसपास में आप जानते हैं अगर होंगे तो छत्तीसगढ़ और आंध्रा काफ़ी ज़्यादा कनेक्टेड है, तो दोनों में ही नक्सलाइट मूवमेंट्स काफ़ी ज़्यादा देखे जाते थे, जिसके कारण वहां पर जो लोकल पॉपुलेशन था उनको सबसे ज़्यादा खतरा यहाँ पर नक्सलिज्म से था। तो मतलब ये मालूम चल के आया कि एजुकेशन सबसे बड़ा बैरियर है, because लोग एजुकेटेड नहीं है तो लोग 500 रुपये के लिए, छोटे मतलब कम से कम पैसों के लिए वो नक्सलिज्म ज्वाइन कर लेते हैं, हाथों में गन पकड़ लेते हैं। तो यहाँ पर कुछ लोगों ने मिलकर, 55 लोगों ने मिलकर ये डिसाइड किया कि हम आंध्रा के जो ट्राइबल लोग हैं उनको एजुकेट करेंगे, उनको हम समझाएंगे क्या सही क्या गलत, राइट। तो इसी चीज़ के लिए तहत कोईटूर बाटा यहाँ पे स्टार्ट हुआ था। कोईटूर बाटा की अगर हम बात करें तो इसमें थाउजेंड्स एंड थाउजेंड्स ऑफ जो स्कूल ड्रॉप आउट्स थे, जिनकी स्कूलिंग कंप्लीट नहीं हो पाई, उन्होंने यहाँ पर अपनी एजुकेशन कंप्लीट की है। उनमें से 300 से ज़्यादा राइटर्स बन गए हैं, बहुत सारे आर्टिस्ट बन गए हैं वहाँ पर। उन्होंने अपनी कल्चरल हेरिटेज को बचाने के लिए बहुत सारा काम किया है, राइट। अपने उन्होंने ट्रेडिशनल नॉलेज को बेसिकली मॉडर्न एजुकेशन के साथ यहाँ पर अपलिफ्ट किया है, दोनों को इंटीग्रेट किया है। उन्होंने एग्रीकल्चर की पढ़ाई की है, फॉरेस्ट्री की, कल्चरल हेरिटेज की, अलग अलग टाइप की पढ़ाई करके आज बहुत सारे लोग सक्सेसफुल हैं।
Now एक तो UPSC prelims में डायरेक्टली कोइटूर बाटा को पूछ सकता है, सेकंड मेंस में आप कोइटूर बाटा को यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। थर्ड चीज, आप इस पर्टिकुलर रिफॉर्म मूवमेंट को एक एजुकेशन रिफॉर्म मूवमेंट के तहत डायरेक्टली एग्जाम्पल की तरह या फिर केस स्टडी की तरह भी मेंशन कर सकते हैं। I am very sure कि आपको बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे अगर आप ऐसा करते हैं तो। मूविंग अहेड, अब हम बात करते हैं वर्काला क्लिफ के बारे में। सो वर्काला क्लिफ एक प्लेस है केरला तिरुवनंतपुरम के अंदर, बेसिकली जिसको नेशनल जियोलॉजिकल हेरिटेज साइट का दर्जा दिया गया है। Now important क्यों है? इंपॉर्टेंट ये है कि एक क्लिफ है, सिंपल बात है तो पहाड़ी का हिल है बेसिकली, जिसके नीचे क्या है, नीचे खाई है, मतलब आप ये लेके चलो ऐसा कुछ है। तो इस प्लेस का नाम है वर्काला क्लिफ। तो देखो वर्काला क्लिफ इंपॉर्टेंट इसलिए because ये पूरा का पूरा सेडिमेंट्री डिपॉजिट का बना हुआ है। सेडिमेंट्री डिपॉजिट जिसके नीचे बहुत सारे सेडिमेंट्स होते हैं, उनको सेडिमेंट्री डिपॉजिट्स कहा जाता है। नाउ पिछले कुछ सालों में देखा गया है कि बहुत ही फास्ट इरोड हो रहा है क्योंकि टूरिज्म बहुत ज़्यादा यहाँ पर बढ़ गया है और टूरिज्म कैसा है, अनरेगुलेटेड है। सो टूरिस्ट आते हैं, कुछ भी करते हैं, प्लास्टिक पॉल्यूशन करते हैं, वाटर पॉल्यूशन करते हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो रही है, जिसके कारण यहाँ पर जो सेडिमेंट्री डिपॉजिट्स हैं वो इरोड होना स्टार्ट हो गए हैं। तो यहाँ पर वर्काला क्लिफ को बचाने की जरूरत है। इसी चीज़ के बारे में एक काफ़ी बड़ा आर्टिकल आया हुआ है। Now issues क्या क्या है? इश्यूज क्या है? इरोजन होने के कारण इस हिल से लैंडस्लाइड्स होने स्टार्ट हो गए हैं, बहुत सारे सिंक होल्स बनने स्टार्ट हो गए हैं, जिसके कारण जो टूरिस्ट आते हैं वो भी और जो लोकल रेजिडेंट्स हैं वो भी, दोनों को ही काफ़ी ज़्यादा खतरा है। साथ ही साथ जब टूरिस्ट आते हैं तो वहाँ पर waste management practice properly follow नहीं होता है, बहुत सारा वेस्ट यहाँ यहाँ वहाँ पड़ा रहता है और आप जानते हैं प्लास्टिक वगैरह जो है वो पूरी तरीके से बायोडिग्रेडेबल नहीं होते हैं, जिसके कारण वो आसपास के सॉइल को लूज़ कर देते हैं और सॉइल का लूज़ होना भी इरोजन ही कहलाता है ऑब्वियसली। इसके अलावा वेस्ट वाटर जो है, बहुत लोग जो पानी पीते हैं ये सब करते हैं, उसको कहीं पर भी मतलब वेस्ट करते रहते हैं, उसके कारण जो अनरेगुलेटेड वेस्ट वाटर है, प्रॉपर सीपेज नहीं है, इसके कारण पानी वहाँ पर जमा हो जाता है, उसके कारण बहुत सारे डिजीज फैलते हैं। वंस अगेन पानी जमा होने के कारण ग्राउंड वाटर के अंदर पानी नहीं जा पाता है, सॉइल स्ट्रॉन्ग नहीं हो पाते हैं, वंस अगेन इरोजन हो जाता है, जिसके कारण वर्काला क्लिफ जो है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर प्रॉब्लम्स फेस कर रहा है। उम्मीद करता हूँ ये चीज़ आपको समझ आ गई होगी। मूविंग अहेड, यहाँ पर हम एक और प्लेस के बारे में बात करते हैं, that is बगान। बगान क्या है? म्यांमार के अंदर एक यूनेस्को का वर्ल्ड हेरिटेज साइट है बगान, जहां पर बहुत सारे बुद्धिस्ट पगोडाज हैं, बहुत सारे बुद्धिस्ट टेम्पल्स वगैरह प्रेजेंट हैं। ठीक है, पगोडाज का मतलब होता है buildings. Alright, so basically Irrawaddy river है। ऐरावादी रिवर के बारे में आपने सुना होगा, आपने ईरावादी रिवर के बारे में सुना होगा। ईरावादी रिवर को ही ऐरावादी रिवर बोलते हैं। ये यहाँ पर म्यांमार के अंदर प्रेजेंट है और म्यांमार के अंदर ही बगान नाम का UNESCO world heritage site present है। बेसिकली एक बुद्धिस्ट साइट, आप अपना ध्यान रखिएगा। नाउ 2021 फरवरी में क्या हुआ था, म्यांमार में जो मिलिट्री है उसने पावर सीज कर लिया था। I hope आपको याद होगा, कल भी हमने एससीओ के कॉन्टेक्स्ट में इस चीज़ के बारे में बात की थी। फिर से हम यहाँ पर देख रहे हैं कि म्यांमार के अंदर क्या हुआ, पावर सीज हुआ था, जहाँ पर ऑंग सान सूकी जो यहाँ पर डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर थी, उनको यहाँ पर जेल में डाल दिया गया और जो वहाँ की मिलिट्री है उन्होंने पावर सीज कर लिया। नाउ ये पावर सीज के कारण क्या हुआ, वहाँ पर टूरिस्ट अराइवल्स बहुत ज़्यादा रिड्यूस हो गए हैं। और ध्यान रखिएगा, म्यांमार का जो मेजर जीडीपी है वो टूरिज्म के ऊपर चलता है। सो अगर वहाँ पे टूरिस्ट नहीं आ रहे हैं तो ऑटोमेटिकली वहाँ पर इकोनॉमिक डाउनफॉल स्टार्ट हो गए हैं, इन्फ्लेशन काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज होना स्टार्ट हो गया है, अनएम्प्लॉयमेंट काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है, राइट। तो इस तरीके की प्रॉब्लम्स यहाँ पर म्यांमार में देखी जा रही है और बगान यहाँ पर उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट टूरिस्ट एक्टिविटी था, टूरिस्ट एक सेंटर था जहाँ पर सबसे ज़्यादा टूरिस्ट आया करते थे। बट जब से म्यांमार में ये मिलिट्री पावर सीज हुई है तब से ये पर्टिकुलर चीज़ यहाँ पर पूरी तरीके से बंद है, मतलब टूरिस्ट आने यहाँ पर बंद हो गए हैं। So that's all from this particular discussion. उम्मीद करता हूँ आपको आज के जितने भी इंपॉर्टेंट डिस्कशंस थे वो सारी चीज़ें प्रॉपर्ली समझ आ गई होंगी। अगर आपको कहीं पर भी कोई भी डाउट है तो आप उसको मेंशन कर सकते हैं कमेंट बॉक्सेस के अंदर। इसके अलावा आप ये भी देख सकते हैं कि जो हमारा Telegram channel है जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पर आप इस पर्टिकुलर डेली न्यूज़ डिस्कशन के जो भी इंपॉर्टेंट PDFs हैं, इंपॉर्टेंट जो न्यूज़ वगैरह है, वो सब चीज़ें आप वहाँ से ले सकते हैं, वो वहाँ पर रेगुलरली अपडेट कर दिए जाते हैं। So I hope you like this particular video. If you like it, please leave a like, subscribe to this particular channel, and thank you so much for listening to this video. Thank you so much.